नरेंद्र मोधी स्टेडियम में होने वाले IPL फाइनल मैच कुई टिकेट को लेकर हंगामा होना शुरू हो गया है जैसे ही ओनलाइन टिकेट वैसे तो बिक रही थी लेकिन जैसे ही ओनलाइन टिकेट खुली थी तुरंट बाद ही उसको बन कर दिया गया था सारे टिकेट जो है वो बिक चुके थे लेकिन अब जो परसनली यहाँ पे टिकेट लेने के लिए पहुच रहे हैं उन लोगों को यह टिकेट नहीं मिल रही है जिसके चलते जो क्रिकेट प्रेमी है वो काफी नाराज है यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी ज़ादा जो क्योस है वो यहाँ पे मचा हुआ है क्यूंकि हर किसी को यहाँ पे टिकेट चाहिए और यहाँ पे आप देख सकते है जो TATA IPL 2023 फाइनल लिखा हुआ है, लिखा हुआ है कि टिकेट सिर्फ स्टेडियम बॉक्स जो है वहां के लिए रहेगा और 25 तारिक को एक बज़े से मिलना शुरू हो जाएगा, हाला कि टिकेट अभी नहीं मिल रहा है, जिसकी वज़े से यहां पे हंगामा हो रहा है, दो टि जा रहा है यहां से, अभी अंदर जानी रहे थे, अभी टिकेट लेने के लिए जा रहे है, और ओनलाइन चलानी रहे है, अभी सुबह से घड़े के टिकेट लेने का फाइनल का, तो उसमें ऐसा बोला कि पहले ओफ लाइन नहीं मिलेगा, ओनलाइन करना पड़ेगा, तो अभी बोल रहे हैं कि एक आईडी पर सुब्स एक ही टिकेट लेगे? आज से टिकेट इससे प्रिंट मिलेगी अभी वो बोल रहे हैं आज से आएगी हैं आपको फाइनली कहा क्या कर लिए हमको ऐसे बूलने कि हमने फाइनल का टिकेट भूक करवा लिए है उसके बूल रहा अंदर जाके हमने पूचा को तुम सब्सक्राइब कर लेके मिलेगा आज से बात किये हमने तो आज से लिखा है कि आज से टिकेट कर आई है तो आज वो बोल रहे हैं अभी नहीं मिलेगी यह तो अभी मना कर रहे हैं आभी डास मिट पहले ये लोग बोल रए हैं कि अभी समी फाइनल का टिकेटा मिल रहा है। ऩो सभी लोग फाइनल का टिकेट लेने के लिए तहरी बजाए थी कैरे के लिए? फिजिकल टिकेट यहां पे नहीं मिल पा रहा है और सीधा-सीधा यहां पे लिख दिया गया है, अचाहिए साथी लिखा गया है कि आप अपना मोबाइल नंबर, आधार कार्ड जो भी डिटेल्स है यह सारे, वो उनलाइन में दे दिया है मेडम, सब उनलाइन में सब डिटल जिए, सक्वी में हमारे पास, शेंदे लिखाने और फिजिघाट लिए गया है, लेकिन अब जब फिजिकल टिकेट यहां पे लेने के तुह सिँ यहां पे लिए गया है, आसे, आपने भी पूस चरवाया है sauce यहां नहीं लिए गया रहा है यह अच्छ सेद़ा गया है यहां पे टिकेट तो ऑनलाइन बुक करवा दिया है अब यहां पे जो कियोस है वो सबसे जादा शुरू हो गया है कि जिसे टिकेट लेना है वो लोगों को अब स्टेडियम के अंदर जाने दिया जा रहा है क्योंकि लगातार जो यहां पे करीब दुपर एक बजे से ही कुछ सबसे जादा यहां पे क्योंकि तिकेट जो है वो अगर ऑनलाइन बुक करवा रहा है तो उनको फिजिकल कॉपी लेने के लिए यहां पे आना पड़ा है लेकिन वो अभी मिल नहीं रहा है लोगों से भी बात करते हैं वो क्या कह रहे है आप लोगों को टिकेट मिल गया है क यहां पे क्या बोला आप लोगों को फिजिकल ऑनलाइन बुकिंग करवाया है आपने नहीं अभी वेट चल रहा है वेटिंग में रेफरेंस यहां अनलाइन में मेंशन नहीं किया है कि हाड़ कॉपी चाहिए कि नहीं चाहिए लाइसेंस की कॉपी या कोई आईडी क्लारिटी नहीं है यह क्लारिटी नहीं है यह क्लियर मेंशन करना चाहिए कि एक आईडी कॉपी का जैरॉक्स लेकर जाना है अच्छा आप भी अपना मैंच यह मुंबई से टिकेट बुक कर रहा है फिर भी वह यहां आईटिंटिकेश भाग रहे है ऐसा है आप मुंबई स अच्छा दस रुपे ले रहे है बिल्कुल टिकेट को लेकर हंगामा जो है हर जगह पर क्योंकि देखे बहुत सारे जो फैन है वो भी यहां पे मौजूद है और यहां पे सुबह से ही इसी तरीके से क्योंकि फिजिकल कॉपी हर यहां पे होनी बहुत जरूरी है और फिजि अच्छा थी दिफट मिल रहा है जिसमी फैनल का उनलाइन को टिकेट मिल रहा है किया था सुबह भजे फोगे फाइनल का पर फैनल का नहीं हो आधी और क्या करेंगे लेकिन फाइनल का टिकिट सुबह थो करना पड़ेगा इनुगार थैसरी जूगारत तो कितने लोग CSK के फैन है और क्या लगता है फाइनल में कौन-कौन फिर आएगा CSK गुजरात आएगा यह बताए कि टिकेट को लेकर जो यहां पर इतना जादा है चुकि यह कहा जा रहा है आई-डी प्रूफ और यह सारी चीजे लेकर आई उससे परेशानी हो रही है पर अब क्या करना पड़ेगा नहीं इतनी सारी केपीजिटी है पर कुछ भी हो नहीं रहा तो मतलब कुछ इसका सॉल्यूशन लाना चाहिए और बार ऐसा होता है है तो हमको उनको सपोर्ट करके करना चाहिए जो भी सीक्रीटी है हमको भी प्रोपेगेंडा फॉलो करना चाहिए उनका जो भी है बिल्कुल आप बताएए कहां से है और टिकेट लिए लोकल ही हम लोग यहां से ही है टिकेट मिल रहा है हाँ टिकेट तो सेमी फाइनल का मिल अचा, CSK के लिए फाइनल टिकेट्स यहाँ पे लेने के लिए यह लोग मौजूद है और यहाँ पे आप देख सकते हैं नरिंद्र मोधी स्टेडियम विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है और एक लाख दस हजार लोग एक साथ बैट कर यहाँ पे मैच देख प हर किसी के लिए एक अलग ही उच्छा है और जैसे ही CSK का फाइनल में आना तै हो गया उसके बाद लोगों का उच्छा भी जो है वो काफी जादा बढ़ गया आप बताए टिकेट मिल रहा है आपको फाइनल का राजिस्तान चे स्पेशल महेंद्र सिंग दोनी को देखने आ और हमको टिकेट मिलना चाहिए हमने बहुत अंदर किया बोला सबको लेकिन कोई टिकेट नहीं दे रहा है वो बोलता है वहाँ जाओ वो बोलता है वहाँ जाता है हम बहुत कोशिस कर रहे है ओनलाइन भी देख रहे है यहाँ पर भी टिकेट का कोई solution आए नहीं रहा है तो इसलिए हाथों में ये दोनी का ती-शेट है, वो यहाँ पर देखिए, इसी तरीके से दोनी-दोनी, पूरा जो स्टेडियम है, वो फाइनल के दिन पर दिखाई देखा, लेकिन उससे पहले जो क्रिकेट के प्रेमी है, वो थोड़े से नारास है, क्योंकि फाइनल का जो टिक के इंतिजाम तो सारे किये गये हैं, लेकिन वो टिकेट फिलहाल फिजीकल कॉपी जो है, वो नहीं मिल पा रही है, लेकिन उसमें भी काहा गया है कि आईडी प्रूफ के साथ हर एक शक्स को दो टिकेट जो है वो उन्हें मिल पाएगी तो लोग जो है वो फाइनल की मैच को लेकर थोड़े से निराज जरूर हुए क्योंकि टिकेट उनको नहीं मिल पा रहा है हलाकि हर कोई अपना जुगार करने में लगा हुआ है कहीं से वो आईडी एल की मैच को स्टेडियम के अंदर बैट कर देख पाए कामरामन प्रितेश रावल के साथ गोपी घांगर एहम दबाद नरेंद्र मोधी स्टेडियम आज तक